Dalit Dastak के सभी दर्शकों को जय भीम। आज बाबू जगदेव प्रसाद जी की जयंती है। इसी पे यह एक मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं जिसमें उनके जीवन से जुड़ी तमाम बातों का जिक्र किया जाएगा और आप बेहतर तरीके से उनको समझ सकेंगे। भागीदारी का सवाल उन्होंने उठाया था, तो भागीदारी के सवाल पे हम जाएं तो भागीदारी का सवाल आज का सवाल नहीं है, इसका पूरा इतिहास है। आज़ाद भारत में पहली बार भागीदारी के सवाल पर बात संविधान की प्रस्तावना से शुरू हुई थी। उसके पहले अंग्रेजों ने सवाल उठाया था। मध्य युग में रैदास ने इस सवाल को उठाया। उन्होंने कहा कि ऐसा चाहूं राज में जहां मिले सबन को अन्न, छोट बड़ो सब समबसै, रविदास रहे पसंद। ये आप सब लोग जानते हैं। इसके पहले अगर हम देखें तो हम बुद्ध के पास जा सकते हैं, उन्होंने भी समानता की बात की है। इस प्रकार माना जा सकता है कि बुद्ध पहले व्यक्ति थे जिन्होंने भागीदारी की बात को उठाया था। आधुनिक भारत में संविधान निर्माण करने वालों के मन में यह बात थी कि भारत में समान भागीदारी नहीं है, सबको समान रूप से भागीदारी नहीं मिली है। इसलिए उन्होंने संविधान में सामाजिक न्याय की बात की। बुद्ध से चार्वाक, आजीवक, रैदास, फुले, शाहू आदि सब लोग लगातार भागीदारी का प्रश्न उठा रहे थे। इसी परंपरा को बाबा साहब आम्बेडकर ने स्वीकार किया और अपने आंदोलन को आगे लेकर चले। इसी समय 2 फरवरी 1922 को जगदेव प्रसाद जी का जन्म होता है। उन्होंने भी अपने दर्शन में इस परंपरा को समायोजित किया था। जगदेव बाबू को अलग करके देखने की जरूरत नहीं है, वह इसी परंपरा का हिस्सा थे। वह 90 प्रतिशत की बात कर रहे थे। उनका कहना था कि 100 जो लोग हैं उसमें 90 प्रतिशत जो है वह शोषित लोग हैं, 10 प्रतिशत शोषक हैं और जो 90 प्रतिशत भाग है वो हमारा है और इस पर 10 प्रतिशत का शासन नहीं चलेगा। जगदेव प्रसाद की बात हम करें तो जगदेव प्रसाद सहित हमारे सभी सामाजिक चिंतक समस्या के मूल को समझ रहे थे। वह जान गए थे कि किसी भी देश की संरचना वहाँ की भूगोल और इतिहास के साथ जनमानस के सरोकारों से बनती है। भारत एक ऐसा देश है जहां जनमानस आपस में कई स्तरों पर विभाजित है, मसलन जाति, धर्म, ऊंच नीच, छुआछूत, अमीर गरीब आदि। यह विभाजन किसी भी जागीरदारी सोच को संरक्षण देता है तो किसी की गुलामी और शोषण का कारण बनता है। इन कारणों की पड़ताल करने वालों की पहली पीढ़ी के व्यक्ति थे बाबू जगदेव प्रसाद जी। उनके पिता शिक्षक थे। पारिवारिक स्तर बहुत उन्नत तो नहीं था, लेकिन शिक्षित होने के कारण हालात ठीक थे, खाने पहनने की दिक्कत नहीं थी।
बिहार के अरवल जिले के जिस कुर्था गांव में उनका जन्म हुआ, वहां सामंती मानसिकता वाले लोग उनके साथ जातिगत भेदभाव करते थे। यह व्यवहार जगदेव प्रसाद को नागवार लगता था। जगदेव बाबू का परिवार आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर था, वह किसी दूसरे पे, दूसरी दूसरे की खेती पे डिपेंड नहीं था। आर्थिक आत्मनिर्भरता व्यक्ति को सबल बनाती है, सबलता से चेतना और स्वतंत्रता आती है। जगदेव प्रसाद का नई धोती पहनना और उस पर गांव के सामंती जातियों का सवाल उठाना उन्हें, उन्हें चुभ गया। और उसके बाद जो हुआ उसने सिर्फ बिहार को नहीं और जगदेव बाबू के जीवन को नहीं बल्कि पूरे भारत को नई दिशा दे दी। वह एक ऐसे सामाजिक चिंतक थे जिन्होंने बिना किसी पार्टी और स्वार्थ के मोह में फंसे शोषित समाज को एकजुट करने का प्रयास किया। उनका विचार बहुजन की नई पीढ़ी की वैचारिकी गढ़ रहा है। जगदेव प्रसाद अपने जीवन से सीख कर भ्रांतियों से निकले थे। उनके पिता जब बीमार पड़े तो डॉक्टर को दिखाने के बजाय उनकी तीमारदारी के लिए देवी देवताओं की उपासना की गई। लेकिन जब देवता उनके पिता को नहीं बचा सके तब आस्था और परंपरा के नाम पर होने वाले ढोंग से उनका भ्रम टूट गया। तमाम पूजा पाठ के बाद भी पिता नहीं रहे और पुरोहित पंडा आदि ने जगदेव प्रसाद को इसका दोषी बताया। आप उस मानसिकता को बारे में समझिए, सोचिए, जिसमें जगदेव प्रसाद के घर श्राद्ध के लिए जो पंडित आए थे उन्होंने यह आरोप लगाया कि जगदेव प्रसाद का काम जो है वो खेती बाड़ी करना है और यह पढ़ाई कर रहा है, इसलिए उनके पिता की मौत हो गई। उस ब्राह्मण ने कहा कि जे अपन धर्म छोड़ी ओकर यही हाल हुई। जगदेव प्रसाद का यहाँ से जो मोहभंग हुआ, जो चेतना आई, वही आज हमारे लिए चिंतन का केंद्र है। सत्ता और नेतृत्व का महत्व वह समझते थे, तभी पार्टी बनाकर सरकार बनाने तक पहुंच गए। पिता की मृत्यु के बाद व्यवस्था से निराश जगदेव प्रसाद डॉक्टर राम स्वरूप वर्मा से मिले, उनके अर्जक संघ से जुड़ गए। अर्जक संघ से जुड़कर सांस्कृतिक जागरण का कार्य प्रारंभ हुआ। उनको समझ आ गया था कि अब सांस्कृतिक टकराहट राजनीतिक जागरूकता के साथ चलेगी। उन्होंने समझ लिया था कि समाज में बहुत भेदभाव है और यही इसकी परिकल्पना के पीछे का षड्यंत्र है। उसी षड्यंत्र को खत्म करने के लिए वह सक्रिय राजनीति में आए। यहाँ से उनके जीवन की धारा पूरी तरीके से बदल गई। अपने अनुभव से सीख कर, उससे सीख लेकर सामाजिक न्याय को परिभाषित करते हुए वह कहते थे कि 10% शोषकों के जुल्म से छुटकारा दिलाकर 90% शोषितों को नौकरशाही और जमीनी दौलत पर अधिकार दिलाना ही सामाजिक न्याय है।
तभी उन्होंने जनता से आह्वान किया कि पढ़ो लिखो, भैंस पालो, अखाड़ा खोदो और राजनीति करो। उनको पता था कि बदलाव की चाबी मार्क्सवाद और समाजवाद में नहीं, सत्ता के पास है। जब तक सत्ता में भागीदारी नहीं होगी तब तक बदलाव नहीं आएगा, ऐसा जगदेव प्रसाद मानते थे। व्यवस्था से टकराने के बाद जगदेव प्रसाद जो थे, उन्होंने उनके जीवन में कई आयाम आए। व्यवस्था से टकराने के बाद उनको यह समझ में आया कि सत्ता कुछ नहीं बल्कि बंदरबाट का ही दूसरा नाम है। पार्टी कोई भी हो, विचारधारा कोई भी हो, ज्यादातर संसाधन कुछ लोगों के कब्जे में हैं और वही लोग उसका संचालन कर रहे हैं। मुखौटा अलग-अलग है, अंदर सब एक जैसे हैं। तभी उन्होंने शोषित समाज दल नाम से अलग पार्टी बनाई। उस दौर में समाजवाद और मार्क्सवाद का विचार समस्याओं के निदान का कैप्सूल बनाकर पेश किया जा रहा था। जगदेव प्रसाद शोषितों की समस्या का निदान समस्या की जड़ में जाकर करने के पक्ष में थे। उनका कहना था कि आज का हिंदुस्तान, आज का हिंदुस्तानी समाज साफ तौर पर दो भागों में बटा हुआ है, दस प्रतिशत शोषक और नब्बे प्रतिशत शोषित। दस प्रतिशत शोषक बनाम नब्बे प्रतिशत शोषित की इज्जत और रोटी की लड़ाई हिंदुस्तान में समाजवाद या कम्युनिज्म की असली लड़ाई है। उनकी नज़र में भारत का असली वर्ग संघर्ष यही था। उनके अनुसार इस नग्न यथार्थ को नहीं मानने वाले जो द्विज हैं वो समाज के पोषक और जाल फरेबी थे। आर्थिक असमानता और भागीदारी के अभाव को वह समझ गए थे। इस बात का खुलासा उन्होंने 31 जुलाई 1970 को अमेरिकी अर्थशास्त्री एस टॉमसन को दिए अपने इंटरव्यू में किया था। उन्होंने कहा था कि अभी जो व्यवस्था है उसमें दलों का नहीं, अपनी जातीय संरचना का समन्वय है, क्योंकि समन्वय से शोषक को फायदा है, लेकिन शोषित को समन्वय से नहीं, संघर्ष से फायदा होगा। उन्होंने दो दलों की कार्यप्रणाली का उदाहरण देते हुए समझाया है कि किस तरह विभिन्न दलों और विचारधाराओं के नाम पर शोषितों को उलझाया जा रहा है और संविधान में किए गए प्रावधानों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। यह जो आपसी फूट है वह हमारी ताकत को संगठित नहीं होने देती। जगदेव प्रसाद अर्थशास्त्री जगदेव प्रसाद अर्थशास्त्र के विद्यार्थी थे। वह जानते थे कि हिंदुस्तान में आर्थिक गैर बराबरी के साथ सामाजिक गैर बराबरी भी है। सामाजिक गैर बराबरी की लड़ाई इज्जत की लड़ाई है, ऐसा उनका मानना था। उनका विश्वास था कि सामाजिक क्रांति के बिना आर्थिक क्रांति नहीं हो सकती।
जब शोषितों के हाथ में सत्ता आएगी तब आर्थिक गैर बराबरी खत्म होगी। हालांकि मंडल कमीशन के बाद उत्तर प्रदेश और बिहार में जिन दलों की सत्ता आई वह अर्जक और शोषित समाज के ही थे। उन लोगों ने भी काफ़ी हद तक एक तरीके से निराश ही किया। बहुजन व्यक्तियों द्वारा संचालित पार्टियों के दौर में भी सत्ता का सुख और भोग उन लोगों ने ही किया जिन पर सदियों से शोषक होने का आरोप लगता रहा है। जगदेव प्रसाद के विचार की उस जड़ को समझना जरूरी है जिसे वह 50 वर्ष पहले समझा रहे थे। सिर्फ समझा ही नहीं रहे थे बल्कि उसे बिहार में अमल में ले आए थे। 5 सितंबर 1974 को उनकी मौत हो गई। साजिशन उनकी एक तरीके से हत्या कर दी गई। अगर उनको साजिशन नहीं मारा गया होता तो संभव है कि आज की भारतीय राजनीति का परिदृश्य कुछ और होता। जगदेव बाबू जैसे नेता सदियों में कोई कोई होता है जो पूरे समाज को झकझोर जाता है और जिनके जाने के दशकों बाद भी समाज उन्हें याद रखता है। आज भी, आज जब हम उनकी जयंती पर उन्हें याद कर रहे हैं, आज भी जगदेव प्रसाद जी की बातों को, उनकी कही गई बातों को, उनके सिद्धांत को याद करना जरूरी है, क्योंकि बाबू जगदेव प्रसाद, मान्यवर कांशीराम, इन लोगों ने जो सिद्धांत दिए वो आज की हकीकत है और उन्हीं सिद्धांतों पर चलते हुए ही जो बहुजन समाज है, जो शोषित समाज है, वो सत्ता हासिल कर सकता है। और तमाम लोग जो इन महानायकों का, बहुजन महानायकों का मानना था कि सत्ता के बिना शोषण से मुक्ति नहीं मिलेगी, सामाजिक, सामाजिक मुक्ति नहीं मिलेगी, वो उस बात पे अमल करना जरूरी है। जगदेव प्रसाद जी को Dalit Dastak का नमन।